हेलो एवरीवन, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि एग्ज़ाम के डेट से बड़ा मोटिवेशन कुछ नहीं होता है किसी भी preparation में। तो एक यहाँ पे मैं हर 15-20 दिन में आपको सबसे बड़ा मोटिवेशन यही है कि आपके सामने Upcoming Exams की डेट्स और क्या-क्या टेंटेटिव कैलेंडर एक हमारे Mechanical के लिए है वो प्रेजेंट करता रहूंगा, जिससे कि आपको एक रिवाइज बार-बार होता रहेगा कि क्या पेपर, कब मेरा पेपर है, किस समय है, कैसे है, क्या मुझे preparation करना है, किसको पहली प्रेफरेंस रखना है, किसको सेकंड प्रेफरेंस पर रखना है, ठीक है ना। तो ऐसे में मैं एक, एक कैलेंडर आपके साथ पंद्रह, हर 15 दिन में डिस्कस करता रहूंगा। तो let's have अभी हमारे पास क्या-क्या ऑप्शंस हैं और क्या-क्या हमारे exam कैलेंडर्स कह रहे हैं, आइए उसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं, एक बार देख लेते हैं, ठीक है ना। उसके हिसाब से हम लोग जो है वो फॉलो अप कर लेंगे। तो सबसे पहले Upcoming Exams में मैं यहाँ पे आपके सामने रखता हूँ, that is RRB ALP CBT 1, RRB ALP CBT 1, जिस सबका आपको पता है कि notification डेट क्या थी, 20 जनवरी। ये मैं लिख रहा हूं आपके सामने notification डेट, notification डेट आपकी क्या थी, और ताकि आपको यही पता रहे कि भैया कितना समय आपने दे दिया है उस preparation के लिए। और टेंटेटिव एग्जाम डेट आपकी क्या है, टेंटेटिव, देखिए हर डेट को हम टेंटेटिव ही लिखेंगे जब तक एग्जाम नहीं हो जाता, ठीक है। तो RRB ALP CBT 1 जो कि 20 जनवरी 2024 का आपका notification डेट है और टेंटेटिव डेट है आपकी 25 नवंबर से 29 नवंबर 2024, ठीक है ना। तो सबसे पहली प्रेफरेंस में तो यही एग्जाम आपके लिए लगा हुआ है। उसके बाद RRB J, RRB technician, technician आपका पेपर है जो कि CBT 1 है, RRB technician CBT 1, CBT 1, जो कि ये भी आपका जो 9 मार्च 2024 में आपका notification अपडेट था, लेकिन आपका पेपर टेंटेटिव एग्जाम डेट क्या है आपका 18 दिसंबर से 29 दिसंबर, 18 दिसंबर टू 29 दिसंबर 2024। इसके बाद आपका बच्चों थर्ड इंपॉर्टेंट एग्जाम है आपका, that is called, एक, एक एग्जाम बहुत वैसा है लेकिन मैं उसको बाद में लेता हूँ, ठीक है ना। उससे पहले एक एग्जाम, इंपॉर्टेंट एग्जाम लेते हैं हमारे पास जो होने वाला है वो ये है आपका, that is called RRB JE CBT 1, RRB JE CBT 1। CBT 1 की अगर हम बात करें तो ये हमारा एग्जाम का notification जो था हमारा वो जॉब notification वो 30 जुलाई 2024 का था, और हमारा एग्जाम जो टेंटेटिव डेट है वो है तेरह दिसंबर से, 13 दिसंबर से 17 दिसंबर के बीच में, जो कि पहले 6 दिसंबर थी फिर आगे बढ़ गई एक हफ्ता, ठीक है, जो कि अभी टेंटेटिव चल रही है। इसके बाद अगर हम बात करें तो कुछ और Upcoming Exams हमारे हैं जो कि होने चाहिए, जिसमें कुछ की डेट फाइनल है कुछ की नहीं। जैसे कि क्या फाइनल है, तो फाइनल है बच्चों आपका that is called your UK, UK PSC workshop superintendent, UK PSC workshop superintendent, workshop superintendent का, जो कि आपका notification है 21 जून 2024 का, 21 जून 2024 का, और एग्जाम है आपका 19 जनवरी 2025, 19 जनवरी 2025, ठीक है, टेंटेटिव डेट। इधर अगर हम बात करें तो अगला है आपका यूकेपीएससी पॉली लेक्चरार, पॉली लेक्चरार, जो कि notification है आपका 23 जुलाई 2024 का, 23 जुलाई 2024 का, और एग्जाम है आपका कब, 22 फरवरी 2025, जो कि टेंटेटिव डेट है 22 फरवरी 2025, ठीक है बच्चों, क्लियर है। उसके अलावा कुछ और एग्जाम्स हैं जिनकी अभी सिर्फ notification है, आगे की डेट नहीं पता। जैसे कि एक सबसे पुराना एग्जाम है बच्चों डीवीसी, डीवीसी जेई, मतलब पता नहीं क्या हो गया, कहाँ तो स्टार्टिंग में ये हो रहा था कि ये पेपर 15 दिन के अंदर होने वाला है, बहुत फास्ट होता है, सबसे तेज कराया जाता है, लेकिन 5 जून 2024 को ये फॉर्म निकला था और अभी तक इसका कोई पेपर टेंटेटिव डेट नहीं आया है। हर अगले हफ्ते लगता है कि ये पेपर हो जाना चाहिए, लेकिन अभी तक कोई अपडेट नहीं है। इधर अगर हम बात करें तो और कौन से पेपर हैं ऐसे जो अब होने वाले हैं आने वाले टाइम में, तो जैसे यहाँ पे आपके सामने notification में इसरो एलपीएससी, इसरो एलपीएससी 2024, ये भी आपके सामने अभी notification आया है। कब आया है notification? दैट इज उनतीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस अगस्त 2024 को, जिसकी अभी कोई डेट नहीं है exam डेट, ठीक है ना। अगर दूसरा देखें हम तो ISRO H S F C, ISRO H S F C, तो जिन बच्चों ने अभी तक फॉर्म कुछ नहीं भरे थे वो भी चीज़ों का ध्यान रखिएगा। आपका 21 अक्टूबर, इसरो एच एफ सी 18 सितंबर, 18 सितंबर 2024 को ये फॉर्म आया था, जिसका अभी तक कोई टेंटेटिव डेट एग्जाम की नहीं है। अगला है हमारे पास N M D C J O, N M D C J O, जिसका notification डेट था 21 अक्टूबर 2024, ठीक है, जिसका अभी कोई exam डेट नहीं है। और लास्ट हमारे पास है अभी जो लेटेस्ट आया है एच पी एस सी हरियाणा का, H P S C lecturer, S C lecturer, जो कि हमारे पास आया है लेटेस्ट बिल्कुल 6 नवंबर को, जिसका अभी कोई एग्जाम डेट नहीं है। तो बच्चों ऐसे कैलेंडर से आपको बहुत अच्छे से पता चलता रहेगा कि आपकी एग्जाम डेट जो है वो किस प्रकार हैं। जैसे कि आपको साफ दिख रहा है कि अपकमिंग और जो फिक्स एग्जाम्स हैं आपके, वो पहले अपकमिंग ये एग्जाम सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके प्योर नॉन टेक्निकल एग्जाम्स हैं, सबके सीबीटी वन। उसके बाद आपके टेक्निकल एग्जाम्स जो फिक्स डेट्स हैं वो ये हैं, तो जिनके ये हैं वो सेकंड उसमें इसको रखेंगे। और थर्ड ऐसे हैं जो इनमें से अगर नहीं preparation कर रही है तो खैर सभी कर रहे होंगे, क्योंकि उसके बाद RRB JE CBT 2 भी है, जो कि यहीं कहीं जून जुलाई में, जनवरी फरवरी के आसपास ही लॉन्च होगा, पेपर का डेट आएगा फरवरी मार्च के अंदर अंदर, तो वो भी अगर आपका एग्जाम है तो वो भी कहीं ना कहीं इस कैलेंडर में लग जाएगा। तो बच्चों याद रखिए, that is very very important, आपके पास भी एक चार्ट सामने होना चाहिए, ये याद रखिए। इससे बड़ा मोटिवेशन कुछ नहीं है तैयारी में, मैं आपको बता दूं, जब तक आपके सामने डेट्स नहीं है। तो प्लीज सभी बच्चों से मेरी गुजारिश है, अपने एग्जाम की डेट्स अपने सामने बिल्कुल एक चार्ट जरूर रखिए बना के, उसमें अपडेट करते रहिए। तो make it easy की तरफ से आपको हर 15 दिन में ये कैलेंडर, हर 15 से 20 दिन में, मतलब महीने में 2 बार आपको ये कैलेंडर जो है वो रिमाइंड करा दिया जाएगा कि भैया ये कैलेंडर आज तो मैंने हाथ से लिखा है, मैं प्रॉपर आपको दिखा दिया करूंगा फाइल, और वो आपसे शेयर भी करूंगा। तो प्लीज अपने पास अपना कैलेंडर हर समय रखिए जिसको आप बार-बार देख सकें, क्योंकि उससे ज्यादा आपको पुश कुछ नहीं होगा, उससे ज्यादा आपको कोई पुश नहीं करेगा कि भैया ये पेपर है इसकी तैयारी करनी है, इसके बाद ये है, उसके बाद ये है। क्योंकि बच्चे क्या है ना, अपने आप में ग्रुपों में नेगेटिविटी फैलाते रहते हैं, अरे कोई पेपर नहीं है, कुछ नहीं है, हमारा क्या होगा। ये वो बच्चे होते हैं जो preparation कर ही नहीं रहे होते एक्चुअली में, ठीक है ना, जिनका रोना ही काम है, जिनको काम करना है, preparation करनी है, जिनका मोटिवेशन है कि यार मुझे कैसे भी करके निकालना है, उनके लिए एग्जाम ही एग्जाम है बच्चों, ऐसा कोई है नहीं, उनके लिए टाइम ही नहीं है 2024 से 2025 तक शांत बैठने का। तो इसलिए जो भी बच्चा लगा हुआ है ईमानदारी से, ऑनेस्टली से preparation लगा हुआ है, वो शुरू हो जाइए अपने preparation में, बिल्कुल बिना टाइम वेस्ट करें। मिलते हैं अगले फिर नई कैलेंडर अपडेट के साथ। Thank you very much.